दोस्तों नमस्कार, ये हमारी dd free dish के ऊपर कंप्लीट वीडियो होने वाली है। इसमें आपको मैं तीनों चीज़ें बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों no signal के बारे में, फिर no program found के बारे में, और उसके बाद दोस्तों आपको ये भी बताऊंगा कुछ चैनलों पे हमारे सिग्नल आ रहा है और कुछ चैनलों पे हमें no signal की प्रॉब्लम दिखाई पड़ रही है। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, आप कृपया ध्यान से देखें और पूरी वीडियो को देखें। अगर आप पूरी वीडियो नहीं देखते हैं तो इसका पूरा पूरा फ़ायदा आप नहीं ले पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। अब सबसे पहले फ्रेंड्स हम ऊपर LNB फ्रीक्वेंसी डाल लेते हैं जीरो सत्तानवे पचास। उसके बाद नीचे हम दोस्तों ट्रांस फ्रीक्वेंसी डाल लेते हैं ग्यारह जीरो नब्बे। उसके बाद दोस्तों आते हैं हम सिंबल रेट पर, सिंबल डाल रेट डाल लेते हैं हम उनतीस हज़ार पाँच सौ। उसके बाद दोस्तों पोलैरिटी को हम वर्टिकल कर देते हैं। अब फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे कोई भी हमें सिग्नल नहीं दिखाई पड़ता है। तो दोस्तों अगर इस कंडीशन में आप स्कैन करेंगे तो आपको no program found की प्रॉब्लम आएगी। इसलिए फ्रेंड्स आपको tv के ऊपर सिग्नल लाना बहुत ज़रूरी है। अगर दोस्तों ऐसे आप स्कैन करते रहेंगे तो आपको no program found ही दिखता रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम शुरुआत करते हैं no signal की प्रॉब्लम से। जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर हमें no signal दिखाई पड़ रहा है। अब दोस्तों जो भी हम चैनल लगा रहे हैं आप देख पा रहे होंगे डीडी न्यूज़, डीडी इंडिया, सभी पे हमें no signal की प्रॉब्लम दिखाई पड़ रही है। तो दोस्तों इस कंडीशन में आपको करना क्या है, सबसे पहले फ्रेंड्स आपको सारे चैनलों को एक एक करके आपको डिलीट कर देना है, या फिर डिलीट ऑल प्रोग्राम पे जा करके आपको सारे चैनलों को डिलीट कर देना है। इसके लिए फ्रेंड्स आप क्या करेंगे, आपको रिमोट से मीनू बटन प्रेस करना है और मीनू बटन प्रेस करने के बाद दोस्तों आपको एडिट प्रोग्राम पे आ जाना है। एडिट बटन को क्लिक करके आपको डिलीट ऑल प्रोग्राम सेलेक्ट करना है और आपको यहाँ से ओके कर देना है और आपको सारे चैनल डिलीट कर देना है। अब फ्रेंड्स आप tv पे देखेंगे आपकी tv के ऊपर यहाँ पे no tv program लिख करके आने लगेगा। दोस्तों आपने चैनल तो डिलीट कर दिए, लेकिन फ्रेंड्स अभी आपके सारे चैनल डिलीट नहीं हुए हैं। अब फ्रेंड्स आप जब रेडियो लिस्ट पे आकर के ओके करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके सामने यहाँ पे ढेर सारे चैनल दिखाई पड़ेंगे। तो इनको भी आपको डिलीट करना है। डिलीट करने के लिए वही प्रोसेस है, एडिट पे आना है, डिलीट ऑल सेलेक्ट करना है और आपको ओके बटन को प्रेस कर देना है। अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पे नो रेडियो प्रोग्राम दिखाई पड़ने लगेगा। दोस्तों ये प्रक्रिया करने के बाद आपके बॉक्स में कोई भी चैनल शेष नहीं बचता है, आपका बॉक्स पूरी तरह से खाली हो जाता है। अब दोस्तों आपको अपने बॉक्स के ऊपर फ्रीक्वेंसी को सेट करना होगा। इसके लिए फ्रेंड्स आप प्रोग्राम सेटअप पे आएंगे, फिर फ्रेंड्स आप ऐड न्यू प्रोग्राम पे आएंगे और इसको ओके कर देंगे। अब आपके सामने इस तरह से दोस्तों विंडो ओपन हो जाएगी।
अब फ्रेंड्स आपको इस विंडो के ऊपर dd free dish की फ्रीक्वेंसी डालनी होगी, तभी आपके सिग्नल आएंगे। अगर फ्रेंड्स आप इस विंडो के ऊपर सिग्नल नहीं ला पाते हैं तो दोस्तों अगर आप auto scan करेंगे तो आपको no tv program लिख करके आएगा और आपके कोई भी चैनल नहीं आएंगे। इसलिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सिग्नल लाना अनिवार्य है। दोस्तों आपको सिग्नल लाने के लिए LNB फ्रीक्वेंसी की जगह पे आपको जीरो सत्तानवे पचास जीरो सत्तानवे पचास डाल लेना है। फिर आपको ट्रांस फ्रीक्वेंसी में आपको ग्यारह जीरो नब्बे dd free dish की जो सबसे स्ट्रांग टीपी है उसको आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। उसके बाद आप दोस्तों नीचे आएंगे सिंबल रेट के ऊपर, यहाँ पे आपको उनतीस हज़ार पाँच सौ डाल देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे, जहाँ पे आपका पोलरिटी लिखा हुआ है, पोलरिटी में अगर आपका यच लिखा हुआ है तो आपको इसकी जगह पे वी कर देना है। वी करने के लिए दोस्तों आप रिमोट से अप डाउन की का इस्तेमाल करेंगे और आपका ये वी हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको बाईस के को ऑफ रखना है, डिस्क क्यूसी भी आपको ऑफ रखना है और मोड हमारा जो है वो ऑल रहना चाहिए। अब फ्रेंड्स हम देखेंगे नीचे हमारे सिग्नल आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। अगर फ्रेंड्स यहाँ पे सिग्नल नहीं आते हैं और आप auto scan कर देते हैं तो दोस्तों आपको टीवी के ऊपर no tv program लिख के आएगा। इसलिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सिग्नल लाना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए फ्रेंड्स मैं आपको एक बार इसको ट्राई करके चेक करके दिखाता हूँ कि अगर आप इस कंडीशन में आप स्कैन करते हैं तो आपके सामने क्या रिजल्ट आता है। चलिए फ्रेंड्स हम एक बार यहाँ से ओके बटन को प्रेस करते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ से ओके बटन को प्रेस कर दिया है। अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारी टीवी के ऊपर यहाँ पे no tv program found लिख के आ चुका है। तो फ्रेंड्स अगर आपके बॉक्स में सिग्नल नहीं आते हैं और आप auto scan कर देते हैं और no program found लिख करके आता है तो दोस्तों आप यही कहते हैं कि वीडियो फेक है। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे सिग्नल लाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके सिग्नल नहीं आएंगे तो आपके कोई प्रोग्राम या कोई चैनल भी नहीं आएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स हम फिर से एक बार ऐड न्यू प्रोग्राम पे आ जाते हैं और यहाँ पे हम अपनी फ्रीक्वेंसी को डाल लेते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं यहाँ पे सिग्नल इंटेंसिटी और सिग्नल क्वालिटी दोनों ही दोस्तों जीरो हैं। इस कंडीशन में फ्रेंड्स आपको अपना एंटीना केबल और LNB को चेक करना होगा। दोस्तों M P G two box में ये जीरो जीरो की प्रॉब्लम इसीलिए आती है अगर आपका एंटीना केबल कनेक्टर या आपकी LNB ख़राब हो। अब दोस्तों दूसरी कंडीशन ये है, अगर आपका ओके होता है तो आप देखेंगे कि आपकी इंटेंसिटी यहाँ पे दिखाई पड़ेगी और सिग्नल क्वालिटी भी आपकी चार पाँच के आसपास दिखाई पड़ेगी। दोस्तों ये मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई है, इसे आप ध्यान से देखें। अगर फ्रेंड्स आप ध्यान से देख लेते हैं तो आप सारी प्रॉब्लम dd free dish की बहुत ही आसानी से दूर कर पाएंगे। अब फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अब दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी dd free dish की फ्रीक्वेंसी को डाल लेना है और डालने के बाद दोस्तों आपको सिग्नल को सेट करना है। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे जैसे मैंने यहाँ पे फ्रीक्वेंसी डाली है, सेम आपको भी इसी तरह से यहाँ पे डाल लेना है और उसके बाद आपको छत के ऊपर जा कर के आपको एंटीना को सेट करना है। दोस्तों एक मुझसे गलती हो गई, आपको ऊपर LNB फ्रीक्वेंसी है वो आपको दोनों जगह पे जीरो सत्तानवे पचास जीरो सत्तानवे पचास डालनी है। तो फ्रेंड्स हम छत के ऊपर आ चुके हैं और ये फ्रेंड्स हमारी डिश लगी हुई है। इसको आपको कैसे सेट करना है, सबसे पहले फ्रेंड्स आपको LNB का स्क्यू एंगल सेट करना है। दोस्तों स्क्यू एंगल हर जगह का अलग अलग होता है, आपको अपने यहाँ के हिसाब से स्क्यू एंगल सेट करना है, वरना आप डिश को हिलाते रहेंगे और आपका सिग्नल नहीं आएगा। दोस्तों अगर आपको अपने यहाँ का स्क्यू एंगल जानना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, उस वीडियो पर आप क्लिक करके आप वीडियो देख सकते और अपने यहाँ का स्क्यू एंगल जान सकते हैं। अब फ्रेंड्स हम डिश को पूरब से दक्षिण की दिशा में मूव करेंगे यानी घुमाएंगे। आप छत के ऊपर देखेंगे आपको बहुत सारी डिशें लगी हुई दिखाई पड़ जाएंगी। इसके लिए फ्रेंड्स सिग्नल मिलाने के लिए फ्रेंड्स आप बॉक्स को छत के ऊपर ला सकते हैं या फिर फ्रेंड्स आप दो मोबाइलों का सहारा ले सकते हैं। मोबाइल में आप वीडियो कॉलिंग करेंगे और दूसरे मोबाइल में आप देखते हुए सिग्नल को आप मिला सकते हैं। फ्रेंड्स इसमें आपको कोशिश करनी पड़ेगी तभी आपके सिग्नल आएंगे। अगर आपको अनुभव नहीं है डिश सेट करने का तो आपको दिक्कत हो सकती है और आप आसानी से सिग्नल नहीं ला पाएंगे। आपको हल्का सा अप करना है और दाएं से बाएं जाना है, फिर आपको हल्का सा अप करना है, फिर दाएं से बाएं जाना है। इसी तरह आपको नीचे डाउन करना है, फिर आपको दाएं से बाएं जाना है, फिर आपको डाउन करना है, फिर दाएं से बाएं आपको जाना है। आप देखेंगे कहीं न कहीं पे आपको सिग्नल अवश्य मिल जाएगा। दोस्तों आपको कोशिश तो आपको ही करनी पड़ेगी, सिग्नल तो आपको ही मिलाना पड़ेगा। अब फ्रेंड्स जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पे दोस्तों हमारे सिग्नल मिल चुके हैं। अब यहाँ पे हम डिश को हल्के से अच्छी से सेट कर देंगे और इसके बाद दोस्तों हम चलेंगे नीचे और टीवी के ऊपर देखेंगे कि हमारी सिग्नल आए हैं या फिर नहीं आए हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारी टीवी के ऊपर यहाँ पे सिग्नल आ चुके हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से बैक हो जाना है, यानी वापस हो जाना है और आपको auto scan पे आ जाना है। auto scan पे आने के बाद दोस्तों आपको इसको ओके करना है और आपको यहाँ पे LNB फ्रीक्वेंसी डाल लेनी है जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से ओके बटन को प्रेस कर देना है। अब जैसे ही फ्रेंड्स आप ओके बटन प्रेस करेंगे, आपका बॉक्स स्कैन करना स्टार्ट कर देगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारे बॉक्स के ऊपर यहाँ पे स्कैनिंग चालू हो चुकी है। तो दोस्तों आप वीडियो को देखते रहें लास्ट तक, और वीडियो अगर अच्छी लगी हो आपको तो लाइक कर दें अभी से, चैनल आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अच्छी से अच्छी वीडियो मिलती रहें। साथ ही साथ फ्रेंड्स बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलती रहे। ये देखिए फ्रेंड्स हमारे चैनल यहाँ पे स्कैन होना स्टार्ट हो चुके हैं और टोटल हमारे यहाँ पे अभी तक 36 चैनल मिल चुके हैं। दोस्तों हमारी DD free dish M P G two box के ऊपर टोटल 94 चैनल इस समय आ रहे हैं और आपको अगर आपका स्क्यू एंगल बिल्कुल सही है और LNB अच्छी क्वालिटी की लगी हुई है तो दोस्तों आपको पूरे पूरे चैनल यानी 94 चैनल आपको मिल जाएंगे। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं, हमारे बॉक्स पे यहाँ पे 94 चैनल आ चुके हैं। अब दोस्तों मैं आपको चला करके कुछ चैनल दिखाता हूँ। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।